इस वीडियो के अंदर हम haathi cycle chala raha tha कविता पढ़ेंगे। तो चलिए बच्चों, कविता को शुरू करते हैं। haathi cycle chala raha tha, पीछे चींटी बैठी थी, झूम रहा था हवा में हाथी, चींटी शान से ऐंठी थी। बच्चों देखिए, शान का क्या मतलब होता है? शान का मतलब होता है ठाट बाट और ऐंठी मतलब अकड़ कर बैठना। इस कविता के अंदर आपको ये बताया जा रहा है कि हाथी और चींटी ये दोनों साइकिल की सवारी कर रहे थे। हाथी जो है वो साइकिल को चला रहा था, हाथी आगे बैठा था और चींटी जो है वो हाथी के पीछे बैठी थी। हाथी जो है वो बहुत मजे से और बहुत मस्ती करते हुए साइकिल को चला रहा था और चींटी जो है ना बच्चों, वो हाथी के पीछे बिल्कुल शान से अकड़ कर बैठी थी। तभी चढ़ाई सीधी आई, लगे हाफने हाथी दद्दा, चरमर चूर रुकी साइकिल, लगा सरकने पीछे चक्का। अब बच्चों चढ़ाई का क्या मतलब होता है? चढ़ाई का मतलब होता है ऊंचाई पर चढ़ने की क्रिया, ठीक है, ऊंचाई पर चढ़ना। हाफना, सांस लेने में कठिनाई होना। चरमर चू, साइकिल के टायरों की आवाज को बच्चों चरमर चू कहते हैं। सरकना, सरकना का क्या मतलब है? सरकना का मतलब है धीरे धीरे खिसकना। और बच्चों चक्का किसको बोला गया? चक्का जो है वो साइकिल का जो पहिया है ना, उसको बोला गया है। तो यहाँ पे आपको ये बताया जा रहा है कि हाथी और जो चींटी थी जब वो साइकिल की सवारी कर रहे थे, है ना, हाथी जो है वो मस्ती में झूम रहा था और चींटी उसके पीछे शान से ऐंठ कर बैठ बैठी थी, है ना। तो फिर क्या होता है कि जब लोग ये साइकिल चला रहे होते हैं, अचानक से क्या आ जाती है बच्चों, सीधी चढ़ाई आ जाती है और हाथी जो है वो साइकिल चलाते चलाते हांफने लगता है, ठीक है, उसको साइकिल चलाते चलाते सांस लेने में कठिनाई होती है। क्यों? क्योंकि सीधी चढ़ाई आ गई थी, ठीक है। फिर अचानक से क्या होता है कि साइकिल जो है वो चरमर चू की आवाज करके साइकिल जो है वो रुक जाती है और उसका जो पहिया होता है बच्चों वो धीरे धीरे करके पीछे की ओर सिरकने लगता है, मतलब साइकिल जो है वो पीछे जाने लगती है। चींटी चट कूदी साइकिल से, बोली मत घबराना दद्दा, आप पाँव पैडल पर मारो, मैं हूं ना देती हूँ धक्का। चट, बच्चों चट का मतलब होता है जल्दी से, धक्का मतलब किसी वस्तु को आगे बढ़ाने के लिए उसे पीछे से मारना, ठीक है।
अब देखिए यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि साइकिल जब है, जब वो चरमर चू की आवाज के साथ पीछे सरकने लगती है, वो रुक जाती है, तो चींटी जो है ना बच्चों वो जल्दी से साइकिल से कूद जाती है और हाथी से वो ये कहती है कि हाथी हाथी दद्दा आप घबराओ नहीं, आप ना क्या करो, आप अपना पाँव जो है उसको पैडल पर मारते रहो और मैं साइकिल को पीछे से धक्का मारती हूँ, ठीक है। वो साइकिल वो हाथी को ऐसे कहती है कि आप घबराओ नहीं, आप जो है आप पैडल पे पाँव मारते रहो और मैं आपको पीछे से धक्का दूंगी, और जब मैं आपको पीछे से धक्का दूंगी ना तो हमारी साइकिल जो है वो चढ़ जाएगी। तो चींटी ऐसे हाथी को मोटिवेशन दे रही होती है, ठीक है बच्चों। आपकी ये जो कविता है ये लिखी है श्याम सुशील ने। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई तो प्लीज प्लीज बच्चों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए।